हेलो एवरीवन, मैं Nardev Swami lecturer mathematics from government women's polytechnic college Bharatpur. आज हम COMPLEX NUMBER चैप्टर के बारे में स्टडी करेंगे। COMPLEX NUMBER पढ़ने से पहले हम काल्पनिक संख्याएँ, इमेजिनरी नंबर को समझना पड़ेगा। तो काल्पनिक संख्याएँ वे संख्याएँ जिनका वर्ग करने पर ऋणात्मक नेगेटिव संख्या प्राप्त होती है, काल्पनिक संख्याएँ कहलाती हैं। अर्थात जिनका वर्ग करने पर हमें माइनस की संख्या प्राप्त हो। <clears throat> कौन-कौन सी संख्या आएंगी इसके अंतर्गत? तो देखो, इसका सीधा सा उदाहरण होगा, यदि अंडर रूट के अंदर माइनस की संख्या आ जाए तो वो सारी काल्पनिक संख्याएं कहलाती हैं। एग्जाम्पल हो जाएगा अंडर रूट माइनस दो या माइनस तीन पे रूट या अंडर रूट माइनस पच्चीस, क्योंकि अंडर रूट के अंदर माइनस की संख्या आ रही है। अब हम इसका वर्ग करेंगे, अंडर रूट हट जाएगा तो वैल्यू आए। जैसे हम अंडर रूट माइनस पच्चीस का वर्ग करें तो अंडर रूट हट जाएगा, आएगी वैल्यू माइनस पच्चीस। तो ये संख्या हमारी कहलाएंगी काल्पनिक संख्याएं। अंडर रूट माइनस एक, क्योंकि अंडर रूट के अंदर माइनस की संख्या है तो ये भी काल्पनिक संख्या हो गई। इस काल्पनिक संख्या जो अंडर रूट माइनस एक है, इसका एक पर्टिकुलर नाम है आयोटा, आई ओ टी ए, और हिंदी में बोलते हैं आयोटा, और आई से हम इसको डिनोट करते हैं। ये हो गई हमारी काल्पनिक संख्याएं। <clears throat> अब आएंगे हम काल्पनिक संख्याओं के बाद सम्मिश्र संख्याओं पे, COMPLEX NUMBER। तो इसकी डेफिनेशन होती है ए प्लस आयोटा बी रूप की संख्याएं सम्मिश्र संख्याएं कहलाती हैं। ए प्लस आयोटा बी रूप की जितनी भी संख्याएं होंगी वो काल्पनिक संख्याएं कहलाएंगी, जहां ए और बी तो हो जाएंगी वास्तविक संख्याएं और आई हो जाएगा अंडर रूट माइनस वन, जहां ए वास्तविक भाग कहलाएगा और बी काल्पनिक भाग कहलाएगा। क्लियर? ए हमारी वास्तविक संख्या होगी, बी वास्तविक संख्या होगी, आई हमारी अंडर रूट माइनस वन। वास्तविक संख्या क्या होती है हम इससे पहले पढ़ चुके हैं, मैं बता देता हूँ तब भी। वास्तविक संख्याओं के अंतर्गत आ, आ जाती हैं हमारी परिमेय संख्याएं और अपरिमेय संख्याएं। परिमेय संख्याएं भी शामिल हैं और अपरिमेय संख्याएं भी शामिल हैं। अब हम इसके कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। सबसे पहले हम एग्जाम्पल लेते हैं टू प्लस थ्री आयोटा। तो देखो यहाँ ए प्लस आयोटा बी, इसका हम उससे कंपेयर करते हैं, ए प्लस आयोटा बी।
तो देखो ए की जगह पे तो हो गया दो, बी होता है आयोटा का जिससे गुणा हो रहा होता है वो बी कहलाता है, तो यहाँ पे बी हो गया थ्री। तो हमारी कौन कौन सी संख्याएँ सम्मिश्र संख्याएँ होंगी जो ए प्लस आयोटा बी रूप की हों, जहाँ ए और बी वास्तविक संख्याएँ हों। तो देखो ए दो है जो वास्तविक संख्या है, क्योंकि परिमेय संख्या है इसीलिए वास्तविक संख्या है, बी भी हमारी वास्तविक संख्या है। सिमिलरली फोर माइनस के फोर माइनस थ्री आयोटा। अब ये देखो ए प्लस आयोटा बी रूप में है कि नहीं, हम इसको इस तरह से लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते, minus four plus minus three iota, जहाँ ए आ गया माइनस फोर, बी आ गया माइनस थ्री। तो ए बी जो माइनस फोर है ये भी वास्तविक संख्या है, बी जो माइनस तीन है ये भी वास्तविक संख्या है, इसीलिए हमारी जो माइनस चार माइनस तीन आयोटा दे रखी है ये एक सम्मिश्र संख्या कहलाएगी। इस सम्मिश्र संख्या के लिए जो ए होता है वास्तविक भाग रियल पार्ट कहलाता है, और जो बी होता है माइनस तीन है वो काल्पनिक भाग इमेजिनरी पार्ट कहलाएगा। नेक्स्ट एग्जाम्पल लेते हैं अपन थर्ड सिक्स आयोटा। हम इसको देखते हैं ये वो सम्मिश्र संख्या है या नहीं, इसको हम लिखते हैं जीरो प्लस सिक्स आयोटा। अब देखो ए प्लस आयोटा बी रूप में हो गया कि नहीं, ए तो हो गया जीरो, बी हो गया सिक्स, जहाँ ए जो जीरो है वो वास्तविक संख्या है, बी जो सिक्स है वो वास्तविक संख्या है, इसीलिए सिक्स आयोटा भी एक हमारी सम्मिश्र संख्या हो गई। एक्चुअली में सिक्स आयोटा क्या है, ये है माइनस के छत्तीस, ये काल्पनिक संख्या है। क्यों है? क्योंकि देखो छत्तीस का वर्गमूल तो छः हो जाएगा, फिर अंडर रूट माइनस एक बचेगा, उसको हम आयोटा लिख देंगे, तो ये काल्पनिक संख्या है। पर जो शुद्ध काल्पनिक संख्या होगी वो भी सम्मिश्र संख्या कहलाएगी, बट उसका जो रियल पार्ट है वो जीरो हो जाएगा। ऐसा ही मिलता जुलता एग्जाम्पल है अपना ये माइनस बयालीस, ये शुद्ध वास्तविक संख्या है, परंतु ये सम्मिश्र संख्या होगी कि नहीं होगी, होगी। इसको हम ऐसे लिख सकते हैं माइनस बयालीस प्लस जीरो आयोटा, जहाँ ए बराबर माइनस बयालीस बी बराबर जीरो। इस तरह से हमने एग्जाम्पल देखे। अच्छा, ये एग्जाम्पल थर्ड और एग्जाम्पल फोर्थ है, इसमें ये है कि जो शुद्ध काल्पनिक संख्या होगी, काल्पनिक संख्या, वो भी अपने आप में एक सम्मिश्र संख्या है, बट उसका जो रियल पार्ट है ए है वो जीरो होगा। और शुद्ध वास्तविक संख्या होगी वो भी एक सम्मिश्र संख्या होगी, उसका काल्पनिक पार्ट जो बी बोलते हैं वो जीरो होगा।
इस तरह से अपन कह सकते हैं। अच्छा, सम्मिश्र संख्या देखो, एक इसके नाम से भी क्लियर हो रहा है। अच्छा, नाम से क्या क्लियर हो रहा है? सम्मिश्र, कॉम्प्लेक्स। तो हमने एक तो ये परिभाषा लिखी है ए प्लस आयोटा बी, या फिर अपन ऐसे भी कह सकते हैं भाई ये मिश्रण है दो संख्याओं का, एक तो वास्तविक संख्या का और एक काल्पनिक संख्या का। ये तो होगी वास्तविक संख्या और ये होगी काल्पनिक संख्या, उनका जोड़ है, जोड़ कह लो, घटाव कह लो, कुछ भी कह लो। तो सम्मिश्र का मतलब कॉम्प्लेक्स, मिलना, कॉम, ये है वास्तविक और काल्पनिक संख्याओं का संगम, जोड़ घटाव कुछ भी हम बोल सकते हैं। अब हम आयोटा की घात के बारे में समझते हैं। आयोटा की जो वैल्यू थी अंडर रूट माइनस एक, या अंडर रूट माइनस एक को हमने आयोटा बोला है। तो आयोटा की घात चार तक वैल्यू चेंज अलग अलग आएंगी, उसके बाद वही रिपीट होने लग जाएंगी। तो हम आयोटा की घात चार तक की वैल्यू पढ़ेंगे। आयोटा बराबर अंडर रूट माइनस एक होता है। तो आयोटा का स्क्वायर क्या होगा, ये हमें डायरेक्ट याद करना है, यहाँ पे समझ लो। तो आयोटा की वैल्यू होती है अंडर रूट माइनस वन और हम उसका स्क्वायर करेंगे, और अंडर रूट की संख्या का स्क्वायर करते हैं, हम वर्ग करते हैं तो अंडर रूट हट जाता है, तो वैल्यू आ गई माइनस वन। तो आयोटा स्क्वायर हो जाएगा हमारा माइनस वन। नेक्स्ट है आयोटा क्यूब। तो हम इसको दो पार्ट में तोड़ लेते हैं, iota square into iota. Iota square की वैल्यू हमने ऊपर देखी माइनस वन आई इंटू आयोटा, और माइनस वन का आयोटा से गुणा करेंगे माइनस आयोटा। इस तरह से आयोटा क्यूब की वैल्यू आई माइनस आयोटा। नेक्स्ट हम निकालते हैं आयोटा फोर की वैल्यू। इसको हम दो पार्ट में तोड़ते हैं, iota square into iota square. Iota square की वैल्यू होती है minus one into minus one is equal to one, अर्थात आयोटा फोर की वैल्यू आ गई वन। इससे हम आयोटा पर कितनी भी घात दे रखी हो वो हम सॉल्व कर सकते हैं। कैसे सॉल्व करेंगे वो मैं एक क्वेश्चन की हेल्प से बताता हूँ आपको। जैसे हमें आयोटा की घात, आयोटा की घात पंद्रह की वैल्यू निकालनी है, तो आपको क्या करना है, चार का भाग लगाओ पंद्रह में, घात में, चार तिया बारह, चार चौका सोलह, तो तीन बार जा रहा है, चार तिया बारह, तो हम इसको लिख देंगे बारह और आयोटा पे घात तीन। हमने चार का भाग दिया पंद्रह में, तो चार तिया बारह, शेष बचे तीन, जो शेष बचे उनको लिख लो और बारह लिख लो। अब आयोटा की घात जो बारह का मान होगा वो होगा वन। क्यों होगा? आयोटा की घात बारह को हम ऐसे लिख लेंगे आयोटा की घात चार पे घात तीन, आयोटा पे घात चार का मान एक होता है, एक पे घात तीन, एक हो जाएगा एक इंटू आयोटा पे घात थ्री, और आयोटा पे घात थ्री की वैल्यू हमें पता है माइनस आयोटा। इस तरह से आयोटा की घात पंद्रह की वैल्यू हो जाएगी माइनस आयोटा। इस तरह से अपन और आयोटा पे कोई भी क्वेश्चन कर सकते हैं, आयोटा पे कितनी घात के आप करके देखना, हम नेक्स्ट लेक्चर में और इसको डिटेल में पढ़ेंगे। Thank you student.